बिस्मिल्लाहिरोमानुरहिमजी असलामुलेकूम मैसल फराना तजम्मूल और आप देख रहे हैं लर्निंग पॉइंट चैनल आज के लेक्चर में हम क्लाउड कंप्यूटिंग को डिसकस करेंगे और डिफरेंट काइंड की जो टाइपस हैं क्लाउड कंप्यूटिंग की उसक इस जगा पर हमारे पास डिफरेंट काइंड की सर्विसेज हैं लाइक डेटा स्टोरेज है सर्वर है डेटा बेस है नेटवर्किंग अड़ सॉफ्टवर वगहरा जो क्लाउड कंप्यूटिंग हमें प्रवाइड करते हैं इंटरनेट के थूँ बेसिकलि अगर बात की इसकी बहुत ज्यादा कॉस्से होती है इंक्रीजड पर्डेक्टिविटी होती है स्पीड एफिशेंट होता है यह सिस्टम पर्फॉर्मेंस में बहुत ज्यादा फरक पढ़ता है और सक्यूरिटी भी मोर होती है अगर हम क्लाउड कंप्यूटिंग को यूज करते हैं किसी सब्सक्राइब को और उसके बाद हम हाइब्रेड क्लाउड को डिसकस करेंगे क्लाउड में अक्चुली क्या होता है प्राइवेट क्लाउड में बेसिकरि फर्ड पार्टी इंवाल्व नहीं होती मीन्स दैट इसमें सेक्यूरिटी मोर होती है क्लाउड सर्वेस यूजड बाई असिंगल और गनाईजेशन मेंज दैट यहां पे डिफरेंट ओर्गनाईजेशन मतब कि जितना भी आपने रिजर्व करवाया वह सिस्टम यह क्लाउड की सर्वेस लिए उसको डिफरेंट ओर्गनाईजेशन यूज नहीं कर रहे होंगे आ पिर क्या गारा ठूर पाटी का मतल ही है कि बेसिकली होता है क्या कि जो हमारा क्लाउड एक इसको मैनेज करने के लिए या जो भी आपने इंफ्रास्ट्रेट्चर लिया हुआ या क्लाउड की जो भी सर्विसेज लिया इसको भेंड परिस को मैनेज कर रहे ہوتे थी. ठीक है ल फाइवाल मतलब कि यह reside कर रहा होता है inside the organization मतलब public नहीं होता आपका ही होता है आप इसको manage करते हैं so only the organization has access to it and can manage it means that कि organization definitely इसको क्या करेगी manage करेगी because private third party involved नहीं होती है I hope आपको private cloud का idea हो चुका होगा अगर हम public cloud की बात करें तो basically यह expose कर दिया जाता है public को इसमें third party involved होती है और यह आपकी firewall के behind नहीं होता बलके इसमें third party भी involved होते हैं जिसमें example amazon web services दी होई है जो कि हम use करते हैं basically वो public cloud के दोरा होते हैं the cloud services are exposed to the public and can be used by anyone क्योंकि यह public होते है definitely कोई चीज़ आप private रख लें तो एक चीज़ को पब्ले कर रहे हैं तो definitely पब्लिक जो एनिवन एक्सेस कर सकते हैं अगर आपने पब्ले कर दे विर्चिलाइजेशन इस टिपिकर यूज टू बेल्दा cloud services that are offered to the public public for example हमारे पास यहां पे amazon की होटी आइए अपको पब्लिक और प्राइवेट में समझा आगए प्राइवेट में वह आपके ही एकसेस में होता है आप ही इसको manage कहता है third party involved नहीं होती बट public में third party involved होती है ठीक है तो इसके बाद अगर हम बात कहते हैं hybrid की basically the combination of private and public cloud is called hybrid computing जो है या cloud computing है यह क्लाओ फिर आए क्लाओ ऑड़ यह कहा दएते है क्योंकि हमारे पास क्या किया जाता है जो sensitive applications होती है hybrid में क्या किआ जाता है कि जो sensitive information होती है बो private cloud पर रजट दी जाती है और जो other services होती है उनको क्या कर दिया जाता है पॉब्लिक कर दिया जाता है मींस दाट अकॉर्डिंग टू नीड मींस एट यू कन से दाट के यहां पे आप स्विच कर सकते हैं प्राइबेट और पॉब्लिक में दूनों आपके पास मॉड अवेलेबल होते हैं ठीक है जो सेंसिटिव इंफोर् अप्लिकेशन आर्ट इंसाइड ऑर्गनाइजेशन नेटवर्क मेंस दाट प्राइवेट क्लाउड वेराद अधर सर्विसेज करके कोई भी मॉड यूज कर सकते हैं यह बेसिकली हमारे पास आज का लेक्टर था जिसमें हमने क्लाउड कंप्यूटिंग देखा जो के में ड सकते हैं सबस्क्राइब को करने के कुशिश करूंगा यह बेसो अच्टा लगा तो प्लीज कमBeंट करें लाइक करो और चैनल और चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक यह सो मुच पर वाचिंग इस वीडियो थे कियर अलाफिष